हरियाणा के नूंह में धार्मिक यात्रा को लेकर कसमकस की स्थिति बनी हुई है। हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं विश्व हिंदू परिषद के कार्यकारी अध्यक्ष आलोक जी। आ, सर, यात्रा को लेकर कसमकस की स्थिति बनी हुई है, प्रशासन नहीं चाहता कि यात्रा निकले। आप लोग का स्टैंड क्या है और क्या यात्रा निकलेगी और क्या उसी रास्ते से निकलेगी जिस रास्ते से पिछली बार हुई थी?
सरकारें इसलिए बनाई जाती हैं कि लोग अपने धार्मिक कामकाज कर सकें, रस्मों रिवाज कर सकें और यात्राएँ कर सकें। सरकार इसलिए नहीं बनाई जाती कि हमलावर को रोकने के बजाय धर्म यात्रा को रोक दे। हम लोगों को ये मालूम है कि ट्वेंटी ये चल रहा है और हमको ये भी मालूम है कि मेवात एक संवेदनशील क्षेत्र है, इसलिए अपनी जिम्मेवारी पे हमने तय किया है कि यात्रा प्रतीकात्मक निकालेंगे, कम लोगों की निकालेंगे, पर यात्रा निकालेंगे, मैं भी उसमें जाऊंगा।
पूरी चौकसी बरती जा रही है, धारा 144 लागू कर दी गई है, इंटरनेट सेवा पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है। तो किस तरीके की, किस तरीके की आशंका है आप लोग के मन में और स्थानीय प्रशासन के मन में?
हमारे मन में कोई आशंका नहीं। इस यात्रा में संत होंगे, वहां की खाप के कुछ लोग होंगे, विश्व हिंदू परिषद के कुछ लोग होंगे, सहज शांति से यात्रा निकालेंगे। हमें कोई आशंका नहीं है और हम इस यात्रा को स्थगित करने के लिए तैयार नहीं है।
क्या उसी रूट से यात्रा निकलेगी जिस रूट से पिछली बार हुई थी? और अगर किसी तरीके की आप लोग की ओर से कुछ अतिरिक्त सुरक्षा व्यवस्था की मांग की गई है स्थानीय प्रशासन से?
रूट तो वही है जो अनेक सालों से चल रहा है, इसलिए रूट के परिवर्तन की कोई बात अभी नहीं हो रही है। हमने सुरक्षा की मांग नहीं की है। प्रशासन का जो परसेप्शन है इस बारे में वो प्रशासन तय करे। प्रशासन को लगता है कि सुरक्षा की व्यवस्था करनी है तो वो, वो देगी। हम ईश्वर की सुरक्षा में जा रहे हैं और भगवान के इन तीन मंदिरों में जल चढ़ाएंगे।
लेकिन जो सरकार है वो नहीं चाहती कि ये यात्रा निकले, क्योंकि उसे इस बात का डर है कि जैसा पिछली बार हुआ था कुछ उसी तरीके की जो चीज़ें हैं वो इस बार भी हो सकती हैं, आशंका है उसके मन में।
मैंने आपसे कहा कि यात्रा निकालना हमारा अधिकार है। उस यात्रा में कोई गैरकानूनी ढंग से आक्रमण करता है तो उसको रोकना सरकार का कर्तव्य है। उनको रोकने की बजाय यात्रा को रोकना ये हमको अनजस्टिफाइड लगता है, असंगत लगता है।
हम यात्रा निकालेंगे, सरकार को अपना कर्तव्य करना चाहिए, हम आशा करेंगे कि वो कर्तव्य पूरा करेगी और फिर जो परिणाम होगा ईश्वर इच्छा से होगा, हम उसके लिए तैयार हैं।
क्या ये यात्रा सिर्फ प्रतीकात्मक होगी या शर्तों के साथ जैसा पिछली बार हुआ था कुछ उस तरीके से होगी, या सिर्फ एक प्रतीकात्मक तौर पे आप लोग इस यात्रा को निकालेंगे?
अभी प्रतीकात्मक निकालेंगे, जी ट्वेंटी के बाद विचार करेंगे कि क्या दोबारा से बड़ी यात्रा निकालनी है, पर क्योंकि ये सावन का अंतिम सोमवार है इसलिए इस दिन इस यात्रा को पूरा करना ये हमारे लिए अपरिहार्य है।
पिछली बार जिन लोगों ने पथराव किया था, जो आगजनी की थी, उन लोगों को क्या संदेश देंगे? वो किस मानसिकता के लोग थे? आपको
ये देश का दुर्भाग्य है और पूरे ग्लोबल चैलेंज है कि इस्लाम का एक वर्ग जिहाद और जिहाद के उस रूप की बात करता है जिस रूप में गैर मुसलमानों पर हमला, अपहरण, बलात्कार ये सब जायज़ है। पिछली बार भी उन्होंने ही किया था, घात लगा के किया था, तैयारी से किया था। उस तैयारी के वीडियोस दो दिन से पब्लिक डोमेन में यूट्यूब पर थे। सरकार सावधान नहीं थी। हम मानते हैं कि स्थानीय प्रशासन की उस दिन विफलता हुई थी और जिहाद की इस मानसिकता का पूरे विश्व की सिविल सोसाइटी को समझना होगा, वैचारिक बौद्धिक तौर पर, सामाजिक तौर पर और फिजिकल फॉर्म में इसको मीट आउट करना पड़ेगा।
स्थानीय जो मौलाना हैं वो भी धमकी भरे लहजे में इस यात्रा को रोकने की बात कह रहे हैं।
हमको नहीं मालूम यात्रा निकलेगी।
चैलेंज है आप लोग के सामने।
हम तो ईश्वर की सुरक्षा में जा रहे हैं, हम हथियार लेके नहीं जा रहे हैं। सरकार को अपना कर्तव्य पूरा करना होगा तो करेगी, नहीं तो जो परिणाम होगा उसको ईश्वर का प्रसाद समझ के स्वीकार करेंगे।
तो ये थे विश्व हिंदू परिषद के कार्यकारी अध्यक्ष आलोक कुमार जी, जिनका साफ तौर पे कहना था कि ये यात्रा निकलेगी। हालाँकि यात्रा का जो स्वरूप होगा वो प्रतीकात्मक होगा, क्योंकि दिल्ली, दिल्ली में जी ट्वेंटी की एक अहम मीटिंग होने वाली है, लिहाजा सुरक्षा कारणों से ही सही लेकिन ये यात्रा निकलेगी, प्रतीकात्मक तौर पे निकलेगी। हालाँकि उन्होंने जिस, जिन लोगों ने पत्थर बरसाए थे उनके ऊपर जरूर एक तरीके से हमला किया है और उनको जिहादी मानसिकता का बताते हुए कहा कि कठोर से कठोर कार्रवाई होनी चाहिए। वाराणसी से केस के साथ आशुतोष सिंह, टाइम्स नाउ, Navbharat.